AI ने हमारी लाइफ बिल्कुल बदल के रख दी है। आज के टाइम में बहुत सारे AI website ऐसे हैं जो आपके घंटों के काम को मिनटों में नहीं, सेकंड्स में कर सकते हैं। पिछले कई सारे वीडियो की सीरीज़ हमने ऐसी बनाई थी जिसमें हमने top ten website, top ten AI websites के या टॉप टेन ai tools के बारे में बताया था। लेकिन ये जो वीडियो है ना, इस वीडियो को सेव कर लेना कहीं पर, क्योंकि ये वीडियो शुरू से लेकर आखिर तक आपके लिए एक एक पार्ट, एक एक सेकंड ऐसे होने वाली है जो आपके बहुत काम आएगी। वीडियो में हम दस ऐसी websites के बारे में जानेंगे जो AI बेस्ड हैं और आपके प्रोफेशनल काम को घंटों के बजाय सेकंड्स में कर सकती हैं। चलिए शुरू करते हैं। हमारी पहली वेबसाइट है वो है podcast dot Adobe dot com slash enhance. देखो ये जो टूल है, ये टूल बहुत ही यूज़फुल है उनके लिए जो नॉइस भरे वातावरण के अंदर अपनी वीडियोस को रिकॉर्ड करते हैं या ऑडियो रिकॉर्ड करते हैं। सपोज it, जैसे मैं ही बैठा हूँ, आज से चार साल पहले जब मेरे पास इस तरह का कोई टूल नहीं होता था, अच्छा माइक नहीं होता था और मुझे कोई वीडियो रिकॉर्ड करना पड़ता था यूट्यूब के लिए, तो मुझे पूरे पंखे और एसी तो तब था नहीं, एसी तो अभी बाद में लगा है, तो पंखे जितने होते थे सारे बंद करने पड़ते थे। गर्मी के मौसम में भी ये समझ लो कि वीडियो शुरू करने से पहले बिल्कुल फ्रेश होता था, हाथ मुंह धो के बैठा हूँ, और जब वीडियो एंड हुआ यानी दस से पंद्रह मिनट हुए, बीस मिनट हुए, तो गर्मी के मौसम में पूरा पसीने से तरबतर हो जाता था। लेकिन अभी आप पंखा चला के भी आ, अपने वीडियोस को रिकॉर्ड कर सकते हो, जो पंखे की नॉइस है ना वो कैंसिल कर देगा, ये बिल्कुल आपको आएगी नहीं। यहाँ तक कि छोटी मोटी खटपट की आवाज़, जैसे अभी मैं यहाँ पे टेबल पे आ, ये कुछ खटपट करूँगा, अभी आपको समझ में आएगी, लेकिन अब मैं AI से अगर इसको क्लियर करूँगा तो आपको बिल्कुल भी ये आवाज़ सुनाई नहीं देगी। यहाँ तक कि अभी भी रूम का पंखा और एसी दोनों ऑन है, लेकिन फिर भी आपको वो आवाज़ नहीं सुनाई दे रही होगी क्योंकि इसे AI से इन्हांस किया गया है या बहुत ही कम कर देता है। तो करना क्या है, इस वेबसाइट पे जाना है, जो भी आपका साउंड हो उसको एम पी थ्री के अंदर रिकॉर्ड कर लेना है और यहाँ से अपलोड वाले सेक्शन पे अपलोड कर देना है। देखो ये टूल online है और अभी बिल्कुल फ्री है। अडोबे ने इसको बनाया है जो कि प्रोफेशनल वीडियो एडिटिंग टूल्स भी बनाता है, तो ये आपके बहुत काम आ सकता है। अगर आपके पास ऐसा कोई प्रोजेक्ट है जहाँ पे आपको ये सारी चीज़ें करनी है तो जस्ट यहाँ पे अपलोड वाले सेक्शन पे जाइए, अपनी कोई भी वॉइस यहाँ पे अपलोड कर दीजिए। ये कुछ ही देर में आपकी स्पीच को एनहांस करेगा और बैकग्राउंड में आने वाली जितनी भी नॉइस है ना उसको कैंसिल कर देगा। आपको किसी सॉफ्टवेयर की ज़रूरत नहीं है और सिंपली आप उसे डाउनलोड कर सकते हो और अपने एडिटिंग सॉफ्टवेयर में अप्लाई कर सकते हो। अब बढ़ते हैं अपने दूसरे सॉफ्टवेयर की तरफ। दूसरे सॉफ्टवेयर का नाम है वोकल रिमूवर। अब देखो यार, ये तो बहुत ही गजब सॉफ्टवेयर है। मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ। आपके पास कोई ऐसा गाना है जो आपका बहुत फेवरेट है और उसके साथ में आप गुनगुनाना चाहते हो, उस प्रक्रिया को बोलते हैं कैरियोके, यानी आपके पास उस गाने का म्यूजिक हो और आप उस गाने के ऊपर अपनी वॉइस देना चाह रहे हो, या किसी पार्टी फंक्शन में आप चाह रहे हो कि भाई ये गाना मेरा फेवरेट है और मैं इसके ऊपर ना गाना चाह रहा हूँ, कैरियोके करना चाह रहा हूँ, तो ये जो वेबसाइट है किसी भी गाने से म्यूजिक और वोकल दोनों को अलग अलग कर सकती है। आपको सिंपल क्या करना है, यहाँ से ब्राउज माई फाइल पे जाना है इस पर क्लिक करना है। तो यहाँ पे ब्राउज़र में मेरे पास ना एक भोला मूवी का एक सॉन्ग है, लेटेस्ट वाला, इसको मैं यहाँ पे अपलोड करता हूँ। बजा के इसलिए नहीं दिखाऊंगा क्योंकि कॉपीराइट आ सकता है, कॉपीराइट क्लेम तो आ ही जाएगा। तो देखो ये जो गाना है वो यहाँ पे अपलोड हो जाएगा और कुछ ही सेकंड के अंदर ऑडियो प्रोसेसिंग चलने लग जाएगी। अब देखो यहाँ पे आपको दो बार दिखाई देंगे, पहला बार है म्यूज़िक का और दूसरा है वोकल का। यानी अभी जो एक सिंगल म्यूज़िक था उसके अंदर से म्यूज़िक और वोकल दोनों अलग अलग सेपरेट हो गए हैं। दोनों के ऊपर वॉल्यूम का बटन दिखाई दे रहा है आपको यहाँ पे, आप दोनों का वॉल्यूम घटा या बढ़ा सकते हो, या फिर यहाँ से जब प्ले करोगे आप तो किसी भी एक चीज़ को प्ले कर सकते हो, या तो सिर्फ वोकल आपको प्ले करना है तो आप कर सकते हो, या फिर म्यूज़िक आपको प्ले करना है तो कर सकते हो। यहाँ पे सेव करने का ऑप्शन है, आप इसको सेव कर सकते हो। इसके बाद में यहाँ पे ऑडियो पिक्चर का ऑप्शन दिया गया है, यानी आप अपने ऑडियो की जो पिच है और उसकी स्पीड है उसको घटा बढ़ा सकते हो। एम पी थ्री फाइल में ऑडियो कटर दिया गया है, आप अपने ऑडियो को एडिट कर सकते हो। दो ऑडियो है या मल्टीपल ऑडियो ट्रैक है, उनको आपको ज्वाइन कराना है, वो आप करा सकते हो। ऑडियो रिकॉर्डर यहाँ पे दे रखा है या वॉइस रिकॉर्डर दे रखा है, वो आप कर सकते हो। एंड कैरियोके दे रखा है, किसी भी गाने को आप अपलोड कर दीजिए और उसके बाद में केवल म्यूज़िक आपको वहाँ पे सुनाई देगा और अपनी आवाज़ आप उसके साथ में रिकॉर्ड कर सकते हो। सो ये वेबसाइट आपके बहुत काम आ सकती है, बहुत ही बेस्ट वेबसाइट है, एक बार ज़रूर यूज़ करके देखिएगा।
क्या आपको पता है कि आप ये वीडियो देखने के बाद आप में से कोई पाँच लकी लोग अपना साढ़े सात हज़ार रुपये का फ़ायदा कर सकते हो हमारे सारे प्रीमियम Pendrive Courses पर। चलिए जल्दी से समझा देता हूँ।
तो आपको करना क्या है, आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में जाना है, यहाँ पर आपको ज्वाइन Pendrive Course का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इससे आप पहुँच जाएंगे हमारी ऑफलाइन Pendrive Course की वेबसाइट पर। यहाँ पर आपको एक Pendrive Course दिखाई देगा, A to Z computer mastery course. इस कोर्स में पूरे 19 प्रोफेशनल कोर्सेज शामिल हैं जो कि लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ आपको मिलने वाले हैं, जिसके साथ आपको हमारा खूबसूरत सा ये एक्सेल मग, हमारा प्रीमियम माउस पैड जिस पर भी बहुत सारे शॉर्टकट कीज़ आपको प्रिंट करके मिलेंगे, एक फ्री ओटीजी और हमारा जो पेन ड्राइव है वो मिलेगा जो कि आपको लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ में मिलता है, जिस पर आपको कभी भी internet की आवश्यकता नहीं होगी हमारे कोर्सेज को देखने के लिए। ये पेन ड्राइव चार डिवाइसेस पे काम कर सकता है, आपके पीसी पर, आपके मोबाइल फ़ोन पर, टैब पर और आपके एंड्रॉयड स्मार्ट टीवी पर। अब यहाँ पर इस समय अगर इस कोर्स को आप बाय करते हैं तो यहाँ पर 60% का डिस्काउंट चल रहा है, जिससे ये कोर्स आपको लगभग चार हज़ार रुपये का पड़ेगा। लेकिन अगर आप कूपन कोड यूज़ करते हैं जो अभी मैं आपको बताने वाला हूँ, तो आप में से पाँच लोगों को ये कोर्स केवल और केवल ढाई हज़ार रुपये में मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको कूपन कोड यूज़ करना है double nine P C double two और इसको यहाँ पे अप्लाई कर देना है। जैसे आप कूपन कोड अप्लाई करेंगे तो आप देख रहे हैं ये कोर्स आपको केवल चौबीस सौ निन्यानवे यानी पच्चीस सौ रुपये का मिलेगा। तो जो भी पांच लोग पहले ये कूपन कोड यूज़ करेंगे उनको इस कूपन कोड का फ़ायदा मिल जाएगा। अब बढ़ते हैं अपने अगली वेबसाइट की तरफ। इस वेबसाइट का नाम है रूम जीपीटी और ये एक बहुत ही बेस्ट वेबसाइट है।
इस वेबसाइट के अंदर आप अपने रूम का, किचन का, office का कोई भी इंटीरियर विदाउट इंटीरियर डिज़ाइनर के कर सकते हो। ये ये आपके ही रूम के पिक्चर को एक बहुत बढ़िया मॉडर्न पिक्चर में कन्वर्ट कर सकता है। देखो मेरा ये office था, मैंने इसका एक पिक्चर लिया जिस जगह पे बैठ के मैं रिकॉर्डिंग करता हूँ, और मैं चाह रहा था कि ये जो office है मैं इसको मॉडर्न इंटीरियर करवा लूँ या प्रोफेशनल इंटीरियर करवा लूँ। तो सिंपल मैंने ये जो पिक्चर आपको स्क्रीन पे दिख रहा है इसको मैंने कैप्चर किया एंड यहाँ वेबसाइट के ऊपर गया जिसका नाम है room G P T dot I O. अब यहाँ पे आपको सबसे पहले क्या चूज़ करना है, अपने रूम का थीम चूज़ करना है। कौन सा थीम आप रखना चाहेंगे, तो मैं यहाँ पे प्रोफेशनल थीम रखूँगा। उसके बाद में आपको अपने रूम का टाइप सेलेक्ट करना है, लिविंग है, डाइनिंग है, office है, बेडरूम है, क्या है। तो ये office है, office में सेलेक्ट करूंगा। इसके बाद आपको इमेज अपलोड करनी है। सो यहाँ से हम इमेज अपलोड करेंगे। सो ये इमेज हमने अपलोड कर दी एंड कुछ ही देर में जो इमेज है वो अपलोड हो जाएगी और आपके सामने एक AI बेस्ड आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के थ्रू एक ड्रीम रूम जनरेट होगा। आप ही की लोकेशन होगी, आप ही के जो टेबल, मेज, कुर्सी जैसे रखी हैं वैसे रखी होंगी, लेकिन ये क्या करेगा, ये आपको एक इस तरह का पिक्चर जनरेट करके दे देगा कि आप इसी रूम का जो इंटीरियर है वो इस तरह का कर सकते हैं। आप इससे तीन जो पिक्चर्स हैं उनका इंटीरियर सेट कर सकते हैं। किसी भी रूम का आपको करना हो, जो आपको ड्रीम रूम बनाना हो अपना, तो आप देखो मेरा office कुछ इस तरह का दिखाई देता है, लेकिन जब मैंने इस AI के थ्रू बनाया तो देखो इसने सारे पिक्चर्स, टेबल लैंप वगैरह सारी वहीं ली है, टेबल भी बिल्कुल वैसे ली है, जो सिस्टम रखा है वो भी यहाँ पे आप देख सकते हैं, एंड जो पीछे कुर्सी रखी है वो भी आप देख सकते हैं। आप साइड बाई साइड कंपेयर करना चाहें तो वो कर सकते हैं, एंड अगर आपको सिंपल कंपेयर करना है तो देखिए आप इस तरह से कर सकते हैं। सो एक बहुत कूल वेबसाइट है, आप अपने किसी भी रूम का इंटीरियर इससे सेट कर सकते हैं। अब चलिए बढ़ते हैं अपनी अगली वेबसाइट पर। इसका नाम है राइटर डॉट मी। अगर आप कंटेंट राइटिंग करते हैं, अगर आप यूट्यूब करते हैं, अगर आप स्टोरी मेकिंग करते हैं, तो ये वेबसाइट आपके लिए बहुत यूजफुल हो सकती है। इस वेबसाइट पे यहाँ पे आपको सिर्फ क्या करना है, स्टार राइटिंग करना है। ये आपकी जो राइटिंग की स्पीड है उसको टेन टाइम बेटर कर सकता है। यहाँ पे इसके साथ साथ आप अपनी कोई इमेजिनरी इमेज भी बना सकते हैं अपने आर्टिकल के लिए, ढूंढने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी आपको। तो आप यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ पे सबसे पहला जो ऑप्शन आपको मिलेगा कॉपी का, उसके बाद इमेज का, फिर चैट का। हमने यहाँ पे कुछ चीज़ें बनाई हैं। आपको सबसे पहले अपनी भाषा सेलेक्ट करनी है, अगर आप hindi में लिखना चाह रहे हो वो सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद जो आपकी टोन है वो सेलेक्ट कर लीजिए, किस टोन में आप लिख रहे हैं। अलग अलग तरह की टोन होती है हर व्यक्ति की, तो हम्बल टोन दे रखी है, इन्फॉर्मेटिव है, इंस्पिरेशनल है, जॉयफुल है, बहुत सारे टोन्स यहाँ पे दे रखे हैं। कोई भी टोन आप यहाँ से ले सकते हैं। इसके बाद में आप किस केस पर काम कर रहे हैं, किस तरह का आर्टिकल आप लिखना चाह रहे हैं या क्या लिखना चाह रहे हैं आप, वो आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। और वाकई में यहाँ पे जितनी सारी चीज़ दी गई हैं वो आपको बहुत पसंद आने वाली हैं। यहाँ पे आप देखेंगे ब्लॉग आइडिया है, ब्लॉग सेक्शन राइटिंग है, बिजनेस आइडिया पिच है, बिजनेस आइडिया है, कॉल टू एक्शन है, कवर लेटर है, ईमेल है, जॉब डिस्क्रिप्शन है, कीवर्ड कीवर्ड जनरेटर है, मैजिक कमांड्स भी यहाँ पे दिए गए हैं। इसके साथ में अगर आप यूट्यूब करते हैं तो YouTube channel डिस्क्रिप्शन दे रखा है, टेस्टिमोनियल एंड रिव्यूज़ दे रखे हैं, वीडियो डिस्क्रिप्शन दे रखी है, स्टोरी प्लॉट एंड आइडियाज़ दे रखे हैं, ऐसी बहुत सारी चीज़ यहाँ पे दे रखी हैं। इसके बाद सिंपल अगर आप स्टोरी प्लॉट लिखना चाह रहे हैं, एग्जाम्पल के लिए हम वही लिखना चाह रहे हैं, तो उसके लिए नीचे सिंपल आपको एक छोटा सा स्टोरी आइडिया यहाँ पे लिखना है। और मैं यहाँ पे एक स्टोरी आइडिया कर ले रहा हूँ। यहाँ पे मैं टाइप करता हूँ टाइम ट्रेवल। ठीक है, मुझे एक टाइम ट्रेवल के ऊपर एक स्टोरी लिखनी है। इसके बाद नीचे आपसे ये पूछेगा वेरिएंट्स कितने होने चाहिए, तो दो वेरिएंट्स मुझे चाहिए उस स्टोरी के लिए। और फिर यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा राइट फॉर मी पे, और ये कुछ ही सेकंड्स के अंदर मेरा स्टोरी जो आइडिया है, जो स्टोरी प्लॉट है, उसको बना के तैयार कर देगा। आप देखिए दो स्टोरीज इसने मुझे यहाँ पे दी हैं, दो आइडियाज़ मुझे दिए हैं कि किस तरह से मैं टाइम ट्रेवल के ऊपर कहानी लिख सकता हूँ। इसके साथ में अगर आपको यहाँ पे इमेज जनरेट करनी है तो यहाँ पे आप इमेज जनरेट कर सकते हो। तो मैं यही स्टोरी आइडिया लेके यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा और ड्रॉ फॉर मी पे क्लिक करूँगा। अब देखिए क्या मेरे स्टोरी आइडिया के हिसाब से ये कोई इमेज यहाँ पे जनरेट कर पाता है या नहीं। और मैंने, आप देख रहे हो कि मैंने कीवर्ड भी यहाँ पे hindi में लिखा है, तो नीचे देखते हैं तो ये कीवर्ड के हिसाब से तो इमेज नहीं आई है। अब ये कीवर्ड हम इंग्लिश में लिख के देखते हैं। चलिए अब यही कीवर्ड हमने यहाँ पे इंग्लिश में डाल दिया, फिर से एक बार हम इसे ड्रॉ करा के देखते हैं। आप नीचे देखेंगे अभी कुछ सिमिलर सिमिलर इमेज मुझे मिली है टाइम ट्रेवल से रिलेटेड। तो ये ऊपर वाली इमेज तो काम नहीं करेगी, तो इसको अगर आप चाहें तो यहाँ से बैक स्पेस करके हटा सकते हैं। अब इसकी जगह अगर हम साइंटिस्ट का नाम यहाँ पे और जोड़ देते हैं, पीछे मैं कार वर्ड भी जोड़ देता हूँ और फिर इसे ड्रॉ करा के देखता हूँ, तो देखो ये AI बेस्ड इन सारे कीवर्ड्स को मिला के एक इमेज जनरेट कर देगा जो हमारे आर्टिकल के लिए बेस्ट होगी। आप देखिए नीचे यहाँ पे एक इमेज जनरेट हो गई है जिसमें एक साइंटिस्ट है, एक कार है जो कि एक टाइम ट्रैवलिंग कार है। तो ये जो टूल है ये वाकई में आपके बहुत काम आ सकता है अगर आप राइटिंग करते हैं। अब चलिए बढ़ते हैं अपने अगले वेबसाइट या AI टूल की तरफ। हमारा जो अगला AI बेस्ड टूल है उसका नाम है studio D dash I D dot com. अब ये क्या करता है, देखो आपको वीडियोस बनाने हैं यूट्यूब के लिए या किसी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के लिए, या जस्ट अपने किसी फ्रेंड को कुछ समझाना है, लेकिन आप लिखना तो आता है लेकिन बोलने में आपको झिझक होती है, कैमरे के आगे आने में झिझक होती है। तो, तो आज के टाइम में बहुत सारी न्यूज़ और मीडिया कंपनीज इन टूल्स का इस्तेमाल कर रही हैं जल्दी जल्दी अपने कंटेंट को बिल्ड करने के लिए। कुछ नहीं करना है, आप AI से लिखवा भी सकते हैं और AI से वीडियोस भी बनवा सकते हैं। तो इसके लिए मान लीजिए मैं अपने इस वेबसाइट से ये आर्टिकल उठा लेता हूँ, क्लाउड कंप्यूटिंग क्या है, और ये आर्टिकल मैं यहाँ से इसे कॉपी कर लेता हूँ। यानी ये मान लीजिए मैंने AI से लिखवा लिया है।
अब मैं जाता हूँ अपनी वेबसाइट के ऊपर और यहाँ पे क्रिएट वीडियो पे क्लिक कर देता हूँ। अब देखो यही आर्टिकल वीडियो में कैसे कन्वर्ट होगा। सो यहाँ पे सबसे पहले आपको वो जो आर्टिकल है वो पेस्ट कर देना है। इसके बाद में आपके आर्टिकल की लैंग्वेज क्या है, तो वो है hindi. हम यहाँ से hindi को सेलेक्ट कर लेंगे। hindi के लिए यहाँ पे हमको जो वॉइस दी गई हैं उनको हम देख लेंगे। तो वॉइस दो तरह की दी गई हैं, एक स्वरा और एक मधुर। तो आप अगर फीमेल वॉइस एंकर ले रहे हैं तो आप यहाँ पे स्वरा को सिलेक्ट कर सकते हैं, नहीं तो आप मधुर को यहाँ से ले सकते हैं। तो हम यहाँ से स्वरा ले लेते हैं एंड यहाँ से कोई भी एक फीमेल एंकर को हम सेलेक्ट कर लेते हैं, जैसे ये। इसके बाद सिंपल हमें क्या करना है, हमें जाना है जनरेट वीडियो के ऊपर। तो हम जनरेट वीडियो पे क्लिक करेंगे और यहाँ से साइन अप कर लेंगे। साइन अप आप गूगल से भी कर सकते हैं, लिंक्डइन से भी कर सकते हैं। साइन अप करने के बाद आपको दोबारा से जनरेट वीडियो पे क्लिक करना है और यहाँ से जनरेट पे क्लिक कर देना है। तो वीडियो लाइब्रेरी के अंदर आपका जो वीडियो है वो कुछ ही देर में बन के तैयार हो जाएगा। चलिए थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो वीडियो है वो बन के तैयार हो चुका है। अब वीडियो पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है।
आज के इस बढ़ती internet के दौर में बहुत सारे technology का निर्माण किया गया है, जिससे हमारे सुविधाओं को आसानी हो।
अब इस वीडियो को आप देख रहे हैं कि ये वीडियो मैंने नहीं बनाया है, ये टाइप किया हुआ एक कंटेंट था जिसको AI ने एक वीडियो के रूप में कन्वर्ट कर दिया है। यहाँ से आप इस वीडियो को डाउनलोड कर सकते हैं और यहाँ से आप इसे किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे शेयर कर सकते हैं। यहाँ पे शेयरेबल लिंक भी दिया जाता है, आप मेल पर चाहें तो वहाँ भी इसे भेज सकते हैं। तो आशा करता हूँ कि ये वेबसाइट भी आपके लिए बहुत काम की हो सकती है। अब प्रोफेशनली इसको अगर आपको यूज़ करना है तो यहाँ पे आप जाके इसका प्रोफेशनल प्लान ले सकते हैं। अदरवाइज़ यहाँ पे आपको क्रेडिट पॉइंट मिलते हैं जिनके थ्रू आप इससे वीडियोस बना सकते हैं। अगर आपके पास दो तीन ईमेल आईडीज़ हैं तो आप इससे वीडियोस बना सकते हैं। एक बार ट्राई करके देखिए, अगर अच्छा लगे तो आगे आप और भी इससे काम ले सकते हैं। अब तो अब बढ़ते हैं अपने अगली वेबसाइट की तरफ जिसका नाम है साउंडफुल डॉट कॉम और ये AI म्यूजिक जनरेटर है। अगर आप कुछ ऐसा म्यूजिक बनाना चाहते हैं जिसपे कॉपीराइट स्ट्राइक या कॉपीराइट क्लेम ना आए तो आप इस वेबसाइट के थ्रू बना सकते हैं। कई सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के लिए इससे म्यूजिक बनाया जा सकता है। आपको यहाँ पे स्टार्ट फॉर फ्री पे क्लिक करना है और जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का जो इंटरफेस है वो आ जाएगा। यहाँ पे अलग-अलग तरह के थीम्स वगैरह सारी चीज़ें दे रखी हैं। आपको एक म्यूज़िक बनाना है तो उसके लिए कोई भी एक टेम्पलेट यहाँ से सेलेक्ट करना पड़ेगा। आप देखिए यहाँ पे मोनेटाइज योर म्यूज़िक का ऑप्शन भी दे रखा है। अगर आप प्रीमियम प्लान्स लेते हैं तो आप अपने म्यूज़िक को मोनेटाइज कर सकते हैं, ट्रैक बना सकते हैं, स्ट्रीमिंग websites पे अपलोड कर सकते हैं। तो एक म्यूज़िक हम यहाँ पे क्रिएट करके देखते हैं। तो क्रिएट के ऑप्शन पे जाएंगे और यहाँ से हम कोई भी एक टेम्पलेट सेलेक्ट करेंगे। तो इस टेम्पलेट हमने ले लिया। अब एक बार यहाँ पे आप देख रहे हैं की नोट्स दे रखे हैं, आप कोई भी की नोट्स यहाँ से यूज़ कर सकते हैं। स्पीड को कम या ज़्यादा कर सकते हैं इस तरह से। तो कोई भी यहाँ पे एक नोट आप सेलेक्ट कर सकते हैं, मेजर या माइनर, और ट्रैक को नाम दे सकते हैं। इसके बाद में यहाँ से आप प्रीव्यू को चेक कर सकते हैं। तो मैं इस पर क्लिक करूँगा और देखिए ये जो म्यूज़िक है ये बन के तैयार हो गया है। आप इसे किसी भी सोशल मीडिया पे अपलोड कर सकते हैं। अभी मैंने अपने वीडियो पर भी ये म्यूज़िक डाला है। इसके बाद में यहाँ से आप इसे सेव कर सकते हैं ट्रैक को नाम देके। तो मैं ट्रैक को नाम दे देता हूँ और इसे सेव कर लेता हूँ। इसी तरह से आप और भी ट्रैक्स तैयार कर सकते हैं और सेव करके उनको अपने किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद जो हमारी अगली वेबसाइट आती है, कहने को तो ये मीम्स की वेबसाइट है, लेकिन आज के समय में मीम्स का बहुत दौर है। अगर आप कोई सोशल मीडिया पेज रन कर रहे हैं, आपको इंस्टाग्राम पेज रन कर रहे हैं, तो आप उस पर मीम्स शेयर करा के अपनी पॉपुलैरिटी को और भी बढ़ा सकते हैं। सबसे बढ़िया बात यह है कि ये जो मीम्स बनाए जाते हैं वो AI से बनाए जाते हैं और hindi इंग्लिश किसी भी भाषा में आप उन्हें तैयार कर सकते हैं। यहाँ पे आपको स्टार्ट फॉर फ्री पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको मीम की लैंग्वेज सेलेक्ट करनी है, hindi, हम hindi में काम करेंगे तो hindi सेलेक्ट करेंगे। और उसके बाद में यहाँ पे आपको जो सर्च बॉक्स दिखाई देगा उसमें कुछ भी आपको टाइप कर देना है जिसके ऊपर आपको मीम तैयार करना है। तो मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ, मुझे कल office जाना है, आज संडे है और कल office जाना होता है, तो किस तरह के मीम्स ये तैयार करके हमको देगा। यहाँ से आपको जनरेट पे क्लिक कर देना है और ये देखिए ये इसने कई सारे जो मीम्स हैं वो खुद से तैयार करके दे दिए, जैसे आप ये देख रहे हैं। तो इस तरह के मीम्स आप इस AI website से बना सकते हैं, hindi में या इंग्लिश में या जिस भाषा में भी आप चाहें। अब चलिए बढ़ते हैं अपने अगले AI website की तरफ। हमारी अगली AI website है प्लेग्राउंड, और ये एक ऐसी वेबसाइट है जिस पे आप कीवर्ड डाल के किसी भी तरह का जो फोटोग्राफ है वो जनरेट कर सकते हो। ये सारे जितने भी आप इमेजेस देख रहे हो ये AI ने जनरेट करे हैं। तो इसके लिए करना क्या है, आपको एक छोटा सा एक टॉपिक चाहिए। अपने इमेज को डिस्क्राइब करने के लिए आप छोटा सा यहाँ पे कुछ भी टाइप कर सकते हैं एंड करने के बाद में सिंपल आपको यहाँ पे क्रिएट करना है। क्रिएट पे जाने के बाद आप यहाँ पे कुछ भी टाइप कर सकते हो, जैसे a rabbit riding a super bike मैंने यहाँ पे लिखा है और जनरेट पे क्लिक कर दीजिए। अब ये कुछ ही देर में जो आपने लिखा है, जो सेंटेंस लिखा है, उस सेंटेंस से रिलेटेड एक इमेज यहाँ पे आपको रैंडम जनरेट करके दे देगा। अगर बाइक की जगह मैं यहाँ पे इस इमेज के लिए कार लिखता तो ये देखिए मैं फिर दोबारा से इसको जनरेट कर रहा हूँ। अब देखिए यहाँ पे अभी मैंने rabbit riding a super car लिखा है तो इसने इस तरह की इमेज मुझे जनरेट करके दे दी। एंड उससे पहले मैं यहाँ पे जो मैंने बाइक लिखा था तो उसने इस तरह की इमेज जनरेट करके मुझे दे दी। इमेज के लिए अलग-अलग यहाँ पे जो फिल्टर हैं वो दिए गए हैं। आप जिस भी फिल्टर को यूज़ करेंगे उसी तरह की इमेज आपके सामने बन के आ जाएगी। अब मान लीजिए ये ऑयल पेंटेड जो फिल्टर है मैं उसको यूज़ करूँगा और उसके बाद इस इमेज को मैं तैयार करूँगा तो कुछ इमेज जो बन के आएगी उसको अभी आपको मैं दिखा देता हूँ। देखिए कुछ इस तरह की इमेज यहाँ पे बन के तैयार होगी। अब एक फ़िल्टर हम और यूज़ कर लेते हैं, कलर पॉप, एंड फिर से इसी सेंटेंस के बेस पे एक इमेज जनरेट करा के देखते हैं तो ये इमेज कुछ ऐसी आएगी। तो आप इसको जितना अच्छे से समझाएंगे उतना अच्छे से ये AI आपके लिए इमेजेस जनरेट करके देता रहेगा, जिस पे कोई भी कॉपीराइट नहीं आएगा।
तो अब बढ़ते हैं अपने अगली वेबसाइट की तरफ। ये जो वेबसाइट आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है इसका नाम है बैकग्राउंड डॉट एल ओ एल और ये ए आई बेस्ड वॉलपेपर तैयार करती है आपके लिए। मैं ये वॉलपेपर आपको बना के दे सकती है। इसके लिए सिंपल आपको क्या करना है, आपको ये जो सर्च बार दिखाई दे रहा है इस बार के अंदर आपको अपना कोई भी सेंटेंस टाइप करना है जिस चीज़ के ऊपर आप वॉलपेपर तैयार करवाना चाह रहे हैं, और सिंपल यहाँ से इसे सबमिट कर देना है। जैसे आप सबमिट करेंगे तो जो वॉलपेपर है कुछ ही सेकेंड्स के अंदर, 10 से 20 सेकंड के अंदर तैयार होके आ जाएगा। तो मैंने वॉलपेपर के लिए यहाँ पे एक कीवर्ड लिखा था जिसमें एक पिकॉक एक वाटरफॉल के पास डांस कर रहा हो, तो उस तरह का एक वॉलपेपर यहाँ पे डिज़ाइन करके आ गया है। अगर आपको भी लगता हो आपके दिमाग में कोई ऐसा वॉलपेपर हो जिसे आप अपने डेस्कटॉप के ऊपर लगाना चाहते हो तो आप यहाँ से कर सकते हैं। और इस वॉलपेपर को सिंपल क्या करना है, आपको यहाँ से राइट क्लिक करके आपको डाउनलोड कर लेना है या इस पे। तो अगर आपके दिमाग में भी कोई ऐसा क्रिएटिव आइडिया है जिसके ऊपर आप वॉलपेपर बनाना चाहते हैं तो आप इस वेबसाइट के ऊपर जा सकते हैं। अब अब बढ़ते हैं अपने अगली वेबसाइट की तरफ जिसका नाम है स्क्राइबल डिफ्यूजन डॉट कॉम और ये ए आई बेस्ड एक ऐसी वेबसाइट है जिसमें आपको स्केच भी करना है और नीचे कीवर्ड भी डालना है, फिर उसके आधार पे एक इमेज आपको जनरेट करके दे देगी। अब मान लीजिए यहाँ पे ये जो स्केच है इसके ऊपर मैं एक सर्किल और बना देता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए कि वेबसाइट क्या कर सकती है। अब मैंने यहाँ पे कुछ ड्रॉ किया है, ठीक है, इसके पंख भी यहाँ पे इस तरह से लगा देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है कीवर्ड द गूफी आउल। अब इस पिक्चर के थ्रू हम एक आउल की इमेज को यहाँ पे ड्रॉ करेंगे। तो देखिए ये बराबर में मेरी पिक्चर है और इसके बराबर में ए आई सेम इसी लाइंस के ऊपर एक पिक्चर को ड्रॉ करके देगी। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं अभी ये पिक्चर ड्रॉ हुई है मेरे आउटलाइंस के हिसाब से। आउल की जगह हम यहाँ पे कुछ और लिखते, जैसे कि मैं यहाँ पे लिख देता हूँ लॉइन, और यहाँ से मैं इसे गो करता तो ये मुझे इसी शेप के अंदर एक लॉइन की पिक्चर भी ड्रॉ करके दे सकता था। अब देखिए शेप यही है, मेरा कीवर्ड यहाँ से बदल चुका है और ए आई मुझे इसी शेप के अंदर एक लॉइन की पिक्चर ड्रॉ करके देगा। तो इस तरह से ये ए आई बेस्ड जो websites हैं वो आपके काम को कितना आसान बना सकते हैं इस पूरे वीडियो में हमने जाना। तो इस वीडियो में हमने जाना ढेर सारे ए आई useful websites के बारे में। अगर आप ऐसे ही वीडियोस आगे भी देखना चाहते हैं तो इस चैनल को ज़रूर subscribe कीजिएगा। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।